Hello and welcome to Easy Learning Smart Learning. Array का ये दूसरा पार्ट है C++ Programming series में। तो आगे बढ़ते हुए आज हम sparse matrix क्या होता है ये भी देखेंगे और पहले two dimensional array को सीखेंगे और साथ ही साथ एक sparse matrix को इम्प्लीमेंटेशन करने का C++ से प्रोग्राम बनाएंगे। तो जैसे हमने पिछले लेक्चर में वन dimensional array देखा था, उसी प्रकार आज two dimensional array देखने की बारी है। तो देखिए two dimensional array में आपको करना क्या रहता है, इसमें जस्ट अ सेकेंड, ओके, तो इसमें जैसे हम कोई अरे डिक्लेयर करेंगे तो जाहिर सी बात है, जैसा वन dimensional array में हमने एक डायमेंशन लिया था, इसमें आपको दो डायमेंशन लेने हैं। तो दो डायमेंशन लेने के लिए दो स्क्वायर ब्रैकेट्स लगेंगे और पहले आपका नंबर ऑफ़ रोज़ और दूसरी बार नंबर ऑफ़ कॉलम्स रहेंगे। इसे आप दो तरीके से डिक्लेयर कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले एक सिंपल वे पे हम यहाँ पे वैल्यूज़ ले लेते हैं इसके लिए। ये कुछ वैल्यूज़ दी हैं मैंने, one two three four five six seven eight nine. ये वैल्यूज़ किस तरीके से स्टोर होती हैं इसे हम पेंट ब्रश की सहायता से समझ लेते हैं। देखिए जो इसका अरे का फर्स्ट एलिमेंट होगा वो आपके इस ब्लॉक में स्टोर होगा। इस लोकेशन को हम कहेंगे ज़ीरो ज़ीरो। उसी प्रकार आगे बढ़ते जाएंगे तो ये हो जाएगा ज़ीरो वन और जो लास्ट वाला होगा लोकेशन वो हो जाएगा ज़ीरो कॉमा टू। अब हम नीचे आ जाएंगे तो देखिए नंबर ऑफ़ जो रो है इसे हम ज़ीरो कह रहे हैं, तो ये इस हिसाब से रो कहलाएगी और ये कहलाएगा कॉलम। शॉर्ट में मैं सी ओ एल लिख रहा हूँ। और यहाँ पे जैसे ही रो चेंज होगी तो इस लोकेशन को हम कहेंगे रो नंबर वन, क्योंकि ये पहले ज़ीरो आया था तो इसके बाद में वन आ जाएगा। और कॉलम नंबर जो है वो एज इट इज़ रहेगा, क्योंकि अब कॉलम नंबर तो वही है, ये कॉलम है हमारा तो कॉलम नंबर ज़ीरो था तो यहाँ पे ज़ीरो लिखेंगे। इसके बाद में यहाँ पे रो नंबर वन और कॉलम नंबर भी वन और लास्ट में row number one column number two. अब लास्ट में आपको स्वयं ही समझ जाना है कि ये रो नंबर हो जाएगा टू और कॉलम नंबर हो जाएगा ज़ीरो। तो इसका इंडेक्स चूँकि ज़ीरो से स्टार्ट होता है इसलिए ज़ीरो वन टू और ज़ीरो वन टू इस तरफ भी ये हो जाएगा टू कॉमा वन और लास्ट वाला हो जाएगा टू कॉमा टू। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि जो इसका स्टोरेज है ऐसे होता है। तो ये इसकी एड्रेसिंग हो गई, इंडेक्सिंग हो गई। अब वैल्यूज़ जो है इन लोकेशंस पे जाके स्टोर होती हैं। तो जैसे हमने दिया है वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे वन स्टोर हो जाएगा। इसका कलर डिफरेंट ले लेते हैं तो शायद समझने में और आसानी होगी। येलो कलर बेस्ट रहेगा, हाईलाइटेड, ठीक, काफ़ी छोटा दिख रहा है तो ये हो जाएगा वन टू लाइक दिस। तो इस तरीके से इसका स्टोरेज होता है। अब देखिए यहाँ पे हमने वैल्यू स्टोर कर दी है। इसे प्रिंट कराने के लिए आप लूप लगा सकते हैं। फॉर दो वेरिएबल्स ले लेते हैं पहले, इंटीजर आई कॉमा जे, ये इसे प्रिंट करने के लिए रहेगा, या फिर आप आर और सी भी ले सकते हैं रो और कॉलम के लिए। तो सबसे पहले हम रोज़ को प्रिंट कराएंगे, तो यहाँ पे r is equal to zero semicolon r is less than और equal to two r plus plus. इस लूप के अंदर आते ही साथ आपको एक नेस्टेड लूप और लगाना है, इनर लूप बोलेंगे जिसे। ये होगा आपके कॉलम के लिए। तो column is equal to zero, column is less than और equal to two, then column plus plus. अब अगर आपको प्रिंट कराना है केवल मैट्रिक्स को रो और कॉलम के फॉर्म में, तो आप यहाँ लिखेंगे सी आउट। सी आउट के बाद में आपके अरे का नाम लिखेंगे आप, जैसे आपके अरे का नाम है ए आर आर, ब्रैकेट्स में आई और जे। तो जब आई, सॉरी यहाँ पे आई जे की जगह आर और सी आएगा। और प्रत्येक कॉलम को प्रिंट करने के बाद में यदि आपको एक लाइन चेंज करनी हो तो आप यहाँ पे सी आउट एंड एल का इस्तेमाल करके लाइन चेंज भी कर सकते हैं। तो इसमें होगा क्या, जब आर की वैल्यू ज़ीरो होगी और सी की वैल्यू ज़ीरो होगी, तो सी की वैल्यू ज़ीरो है तो कंडीशन ट्रू है, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो वाला एलिमेंट प्रिंट होगा। फिर सी की वैल्यू एक इंक्रीमेंट होगी, फिर आपके रो का दूसरा एलिमेंट प्रिंट होगा, फिर रो के तीसरा एलिमेंट प्रिंट होगा। इसी प्रकार फिर ये लूप से बाहर जाएगा, यहाँ पे आर की वैल्यू इंक्रीमेंट होकर वन हो जाएगी, यहाँ पे सी की वैल्यू फिर से ज़ीरो हो जाएगी, तो ये one zero then one one then one two इस तरीके से प्रिंट होते जाएगा। और प्रत्येक रो को प्रिंट करने के बाद ये लाइन चेंज करता चलेगा। तो इसे कंपाइल और रन कर लेते हैं, आउटपुट आपके सामने आएगा one two three four five six seven eight nine. तो ये एक्चुअली में वर्टिकली प्रिंट हो गया, क्योंकि हमने लाइन को, ये जो लाइन चेंज करना है हम इसे इसके स्थान पे इस लूप से बाहर आने के बाद दे देते हैं, तो ये और अच्छी तरीके से आपको दिखाई देगा। तो देखिए one two three four five six seven eight nine. तो ये आपका two dimensional matrix इस तरीके से प्रिंट होता है। आप इसे इस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं, इस तरीके से डिक्लेयर कर सकते हैं। वैल्यूज़ देने के लिए जैसे हमने यहाँ पे प्रोग्राम में ही डिज़ाइन टाइम पे वैल्यूज़ दे दी हैं, इसका दूसरा तरीका होता है कि आप पहले अरे को डिक्लेयर कर लें। अरे को डिक्लेयर करने के बाद ये जो आपका लूप है ये फिर से काम आ जाएगा। तो मैं इसे कॉपी कर रहा हूँ आपके सामने। पहले हम इनिशियलाइज़ करने का काम करेंगे, तो इसलिए मैं इसे यहाँ पे सी इन लिखूँगा और सी इन लिखने के बाद में मुझे यही चीज़ दोबारा लिखनी है कि जिन जिन अरे के लिए मुझे एलिमेंट्स चाहिए उसे मैं यहाँ पे लिखते जाऊँगा। तो ये क्या करेगा, प्रत्येक पोजीशन के लिए आपके लिए वैल्यू को रीड करते जाएगा। तो इसका इंडेंटेशन सही कर देते हैं। तो ये सबसे पहले आपके लिए नाइन एलिमेंट्स को रीड करेगा और उन्हीं नाइन एलिमेंट्स को यहाँ पे प्रिंट करेगा। कंपाइल और रन करते हैं।
तो पहली वैल्यू मैं डालता हूँ two three four five six और फिर से टू थ्री फोर। तो देखिए यहाँ पे ये टू थ्री फोर जो डाले हैं अपन ने, ये फर्स्ट रो की है, फिर फाइव सिक्स टू जो है वो सेकंड रो है और थ्री फोर फाइव जो है वो लास्ट रो की है। तो इस तरीके से भी आप रन टाइम पे इनिशियलाइजेशन आप मैट्रिक्स का मैट्रिक्स का या किसी अरे का कर सकते हैं। एक और तरीका ये होता है, तीसरा तरीका, कि अगर आप इन थ्री थ्री की जगह कोई भी वैल्यू देना चाहें, जैसे आपका मैट्रिक्स आपने लूप जैसे लगाया ज़ीरो से लेकर टू तक, अब अगर आप मैट्रिक्स का साइज़ को फिक्स करना चाहते हैं तो आप कांस्टेंट का सहायता ले सकते हैं। जैसे कांस्टेंट डिक्लेयर कर दें, कॉन्स्ट एक रो नाम से बना लेते हैं रो, और इससे वैल्यू दे देते हैं constant constant row is equal to hundred भी दे सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, और constant C O L is equal to hundred. तो अब आपके पास में हंड्रेड तक के कॉलम्स हो सकते हैं, हंड्रेड तक के रोज़ हो सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, आप लूप जहाँ तक चलाएंगे वहाँ तक आपका जो पर्टिकुलरली आपका अरे है वो वहाँ तक रन करेगा। तो यहाँ पे आपको केवल लिखना पड़ेगा रो एंड कॉलम। तो इस तरीके से भी इसे रन किया जा सकता है। प्रोग्राम में भी, भी कोई चेंजेस इसलिए नहीं होगा क्योंकि आप लूप जो है केवल ज़ीरो से लेकर टू तक चला रहे हैं। तो इसे कंपाइल करते हैं और रन करते हैं, आप देखेंगे कि यहाँ पे सेम वैल्यूज़ जो है, आप वैल्यू कुछ भी दें, जो आउटपुट है उसमें कोई बदलाव नहीं आएगा, बट आपके अरे का जो साइज़ है that is now increased by constant using constant. ये एक स्टैंडर्ड तरीका होता है, प्रोफेशनल तरीका होता है कि आप कांस्टेंट का इस्तेमाल करके अरे को पास करें। तो उम्मीद है आपको अरे का जो टू डायमेंशनल वे है वो समझ में आया होगा, इसका स्टोरेज आपको समझ में आया होगा। और इसके बाद अब हम देखेंगे नेक्स्ट आज का अगला टॉपिक, sparse matrix का इम्प्लीमेंटेशन आप कैसे करते हैं। ये जो टॉपिक है ये आपके UGC NET में भी होता है, और datastructure के पढ़ने के पहले अगर आप sparse matrix को समझ लें तो मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन, मैट्रिक्स एडिशन, ये सारे प्रोग्राम जो है वो छोटे लगने लग जाते हैं। तो मैथमेटिक्स वालों के लिए मैट्रिक्स बहुत ही आसान सी चीज़ होती है। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि what is sparse matrix. देखिए, एक ऐसा two dimensional array जिसे हम मैट्रिक्स कहते हैं, जिसमें नंबर ऑफ ज़ीरोज़ जो हैं उसकी मेजॉरिटी हो, उसे हम sparse matrix कहते हैं। जैसे यहाँ पे हमारे पास एक अरे है, मान लीजिए इसमें आप कोई भी एलिमेंट ले सकते हैं, मैं इसका फॉन्ट साइज़ थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, और यहाँ पे अगर आपके पास में नम मेजॉरिटी ऑफ जो नंबर्स हैं, जो मेजॉरिटी ऑफ एलिमेंट्स हैं, ये सबसे ज़्यादा होने चाहिए, ठीक है। तो इसे हम क्या बोलेंगे, sparse matrix बोलेंगे। तो हम जो प्रोग्राम बनाने वाले हैं उसमें हम क्या करेंगे, काउंटिंग करेंगे कि नंबर ऑफ़ ज़ीरोज़ कितने हैं। तो नंबर ऑफ़ ज़ीरोज़ आप कैसे काउंट करेंगे, यही प्रोग्राम के लॉजिक में हम देखेंगे, उसे समझेंगे। तो प्लीज़ आप प्रोग्राम को पूरा देखिए ताकि आपको sparse matrix का प्रोग्राम बनाना आराम से आ जाए। तो इस मैट्रिक्स में आप देख सकते हैं, काउंटिंग कर सकते हैं बाय योर आइज कि यहाँ पे फर्स्ट रो में दो हैं, सेकंड रो में भी दो हैं, थर्ड रो में वन ज़ीरो है। तो इस प्रकार टोटल नौ एलिमेंट्स में से पाँच एलिमेंट्स जो हैं वो ज़ीरोज़ हैं, तो इसलिए इसे sparse matrix कहा जाएगा। So let's come to the program now. Okay, तो मैंने प्रोग्राम आपके लिए पहले टाइप कर लिया है और ये आपको इंटरनेट में भी आसानी से मिल जाएगा, तो वहाँ पे भी जाके सर्च कर सकते हैं। इस मैट्रिक्स में हमने एक टेन बाई टेन का मैट्रिक्स लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे अगेन थ्री क्रॉस थ्री का ही मैं यूज़ करूँगा, तो वो नंबर ऑफ़ कॉलम्स जो हैं और नंबर ऑफ़ रोज़ जो हैं वो थ्री थ्री ही हैं। एक काउंट नाम का वेरिएबल हमने लिया है जो काउंटिंग करेगा कि नंबर ऑफ़ ज़ीरोज़ कितने हैं। तो अभी के ठीक पहले के प्रोग्राम में हमने ये देखा था कि आप अरे को डिक्लेयर कैसे करते हैं और उसे यूज़ कैसे करते हैं। तो हमने यहाँ पे इनिशियलाइज़ किया था, उसे यूज़ किया था। इसका मतलब ये होता है कि जब हम लूप में रो और कॉलम को लगा दें तो यहाँ पे ए और आर और सी जो है इसमें आपके प्रत्येक अरे के एलिमेंट्स को एक्सेस किया जा सकता है। इसलिए हम इसी लॉजिक का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे आई जे लिए हैं। अब हम ये चेक कर रहे हैं लूप के अंदर आके, यहाँ पे आई इक्वल टू ज़ीरो है, I less than equal less than row है, तो रो की वैल्यू जो है वो थ्री है। तो आप यहाँ पे less than equal to three two लिखें या लेस देन रो लिखें, दोनों का एक ही मतलब होता है। प्लस प्लस आई करें या आई प्लस प्लस करें, दोनों का मतलब एक ही होता है। उसके बाद में फिर हम क्या कर रहे हैं, देखिए हम यहाँ पे सीधा सीधा ये चेक कर रहे हैं कि इफ़ ए और ए आई जे की जो वैल्यू है वो ज़ीरो है क्या। तो देखिए जब यहाँ की वैल्यू ज़ीरो है, यहाँ की वैल्यू ज़ीरो है, तो फर्स्ट एलिमेंट को एक्सेस करेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने सबसे पहला जो एग्जांपल लिया है इसमें क्या किया है, सारे एलिमेंट्स को यहाँ पे मैंने ज़ीरो ले लिया है ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो ये जो काउंट है अभी तो इसकी इनिशियल वैल्यू ज़ीरो है, तो ये पहला वैल्यू ज़ीरो है और लास्ट वैल्यू भी ज़ीरो है, मतलब शुरू से लेकर आखिर तक इसके सारे वैल्यूज ज़ीरो ही हैं। तो इससे होगा क्या कि आपके सारे वैल्यू ज़ीरो हैं तो ये टोटल काउंटिंग यहाँ पे नाइन हो जाएगी, है ना, क्योंकि प्रत्येक बार जैसे ही कंडीशन ट्रू होते जाएगी ये काउंटिंग की जो वैल्यू है वो इंक्रीमेंट होते जा रही है। तो हम हम क्या कर रहे हैं, मैट्रिक्स को एज इट इज़ प्रिंट करा दे रहे हैं। मैट्रिक्स को प्रिंट कराने के बाद में यहाँ पे लिख रहे हैं कि भाई जो आपके मैट्रिक्स के एलिमेंट्स हैं उसमें नंबर ऑफ जो काउंट वेरिएबल है वो कितने, मतलब कितनी काउंटिंग हुई इसकी। तो यहाँ पे नाइन प्रिंट होगा। नाइन प्रिंट होने के बाद में अब हम कंडीशन लगा रहे हैं कि if count is greater than row into column divided by two, मतलब रो कितने हमारे पास में तीन है, तीन गुणे तीन होता है six nine, nine divided by two होता है फोर पॉइंट फाइव। तो हम ये चेक कर रहे हैं कि फोर पॉइंट फाइव से अगर काउंट की वैल्यू ज़्यादा है तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है काउंट की वैल्यू नाइन है, तो ये कंडीशन क्या होगी, ट्रू होगी। तो ये क्या प्रिंट करेगा, ये एक sparse matrix है, और अदरवाइज़ क्या प्रिंट करेगा, sparse matrix नहीं है। तो मैं इसे सीधा सीधा कंपाइल करके रन कर दे रहा हूँ। तो जाहिर सी बात है यहाँ तो हमने हंड्रेड परसेंट एलिमेंट जो हैं वो ज़ीरो ही लिए हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नंबर ऑफ ज़ीरोज़ आर नाइन और ये sparse matrix है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे वैल्यूज़ को चेंज करते हैं। तो लेट्स चेंज इट. जैसे यहाँ पे मैं देता हूँ सेवन, यहाँ पे दे देते हैं एट, और आगे कहीं पे चेंज कर देते हैं फिफ्टी कर देते हैं इसे। अब कंपाइल करके देखते हैं और रन करके देखते हैं। तो देखिए नंबर ऑफ जो ज़ीरोज़ हैं वो इस प्रोग्राम में क्या हो गए, कम हो गए।
ठीक है, तो ये इसका आउटपुट। तो नंबर ऑफ़ ज़ीरोज़ हमने कितने किए, हटा दिए, तो सेवन और एट जो है केवल दो ही वैल्यूज़ यहाँ पे आ रहे हैं। तो यहाँ पे अब टोटल नंबर ऑफ़ ज़ीरो जो है वो सेवन हो गए और ये भी एक sparse matrix है। तो जब आप नंबर ऑफ़ ज़ीरोज़ को कम कर देंगे, जैसे फिफ्टी यहाँ पे आई थिंक शो नहीं हुआ, जस्ट अ सेकेंड, एक बार फिफ्टी की जगह हम क्या करते हैं फाइव कर देते हैं, इसे फिफ्टी कर देते हैं। इस बार मैं क्या कर रहा हूँ, जो ज़ीरो की मेजॉरिटी है उसको कम कर दे रहा हूँ। अब इसे रन करते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा ब्रैकेट्स मैंने बढ़ा दिया है, प्रत्येक रो के लिए एक सेपरेट ब्रैकेट का इस्तेमाल किया है क्योंकि ये इसे एक्सेस नहीं कर पा रहा था। तो ये प्रॉब्लम तब होती है जब हम इस तरीके का कोई ऑपरेशन इसमें करते हैं, तो ये रिकमेंडेड होता है कि आप इस तरीके के ब्रैकेट्स को इसमें इस्तेमाल करें। तो अब हमने क्या किया है, यहाँ पे नंबर ऑफ़ ज़ीरो जो है उसे घटा दिया है। नंबर हमें गिनने की ज़रूरत नहीं है, हमारा प्रोग्राम जो है उसे खुद ही काउंट कर लेगा। तो जब आप इसे रन करके देखेंगे, तो मैं इसे रन कर दिया हूँ, तो देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ़ जो ज़ीरोज़ हैं वो कितने हैं, फोर हैं, इसलिए यहाँ पे मैसेज आ रहा है this is not a sparse matrix क्योंकि this is less than four point five. Similarly अगर आप एक भी अगर ज़ीरो बढ़ा देते हैं इस प्रोग्राम में ज़ीरो, तो आपका जो प्रोग्राम है अगेन इट विल वर्क और यहाँ पे आपका जो आउटपुट है वो भी चेंज हो जाएगा। सी योरसेल्फ, यहाँ पे नंबर ऑफ ज़ीरोज़ फाइव हो गए तो क्या बन गया, sparse matrix. तो उम्मीद है आपको प्रोग्राम जो है वो पसंद आया ही होगा। अगर नहीं आया होगा तो आप बेशक कमेंट सेक्शन पे कोई भी सवाल जो है पूछ सकते हैं। अगर आपको two dimensional array C plus plus में किसी भी प्रोग्राम का डाउट हो तो उसे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैं उसे सॉल्व करूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करें इसे ज़्यादा से ज़्यादा। C plus plus B C A के सेकेंड ईयर में भी है और बहुत सारे कॉलेजेस के सिलेबस में C++ जो है वो बहुत ही सिंपल सा और बहुत ही अच्छा सा सब्जेक्ट है। इसमें कंसेप्ट्स बहुत सारे हैं, तो इस सीरीज़ को मैंने इसीलिए अब कंप्लीट करने का जो है वो ठान लिया है और आप भी ठान लें कि इसे हम बहुत जल्द से जल्द कंप्लीशन की ओर लेके चलें। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए tata bye bye, see you, bye bye, take care.